हलो फ्रेंट्स, वेलकम बैक टू माई चानल, तो आज यस प्रड़क्ट के हम बात करने वाले हैं, वो आपने थामनेल पर अरड़ी देख ही लिया होगा, वो है ये M.Caffeine का Body Polishing Oil, आप देख सकते हैं ये, ऐसे दिखता है, और इस प्रड़क्ट को मैंने ओर्डर किया है, ये Body Butter, जिसकी क्वांटिटी जो है, वो 20, 30 Grams है, और इसके बाद जो मुझे मिला, वो मिला ये Coffee Scrub, जिसकी क्वांटिटी जो है, वो 20 है, ये दोनों प्रड़क्ट्स जो मुझे मिले, वो मिले, बिलकुल free of cost, वो इस Body Polishing Oil के साथ, और ये Body Polishing Oil जो है, इसका जो प्राइस है वो 4.45 है, बट ये मुझे डिसकाउंट पे 4.25 का मिला, और साथ मुझे ये दोनों free भी मिले, तो ट्राइ करना तो बनता है, और चलिए तो हम बात करते हैं, प्रोड़क्ट की, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगी, जो ये M.Caffeine प्रोड़क्ट की रेंज है, ये बह बहुत पुरानी नहीं है, ये अभी लॉंच हुआ है कुछ टाइम पहले, और जो सबसे पहले प्रोड़क्ट मैंने इसका मंगवाया है, ये बॉड़ी बटर भी मुझे बहुत अच्छा लगा था, जिसकी वज़े से मैंने ये बॉड़ी पॉलिशिंग और ये बॉड़ी अच्छा लगता है, तब भी आप उसका दूसरा प्रोड़क्ट मंगवाते हो, तो इस वज़े से मैंने मुझे बहुत अच्छा लगा था, और मैंने ये ओर्डर किया है, हाववर बॉडी स्क्रब मैंने इसका आज तक नहीं ओर्डर किया, क्योंकि बॉडी स्क्रब जो है, जिसे कि आपने देखा, इस वाले पैकेट में आपको मिलता है, और इस तरह की ग्लास बॉटल में आपको मिलता है, जो ग्लास बॉटल है, ये बहुत ही रिच लुक में इनो ने बनाई हुई है, आप देख सकते होपर कॉफी बीन्स भी इस में फ्लोट करे है, और इसकी जो बात करते हैं इसकी, तो बॉडी ओएल का हम देख लेते हैं, ये कैसे काम करता है, सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि इसके पैकेट पे क्या लिखा हुआ है, कि हमको इसको कैसे यूज करना चाहिए, इसमें लिखा हुआ है सबसे पहले हमें इससे 10-15 मिनिट मसाज करनी चाहिए और उसके बाद हमें क्या करना है उसके बाद हमें जो बोडी स्क्रब होता है इस BODY'S bathroom裡面 करना है जब या Must बोड गो जुआ उसके बाद और उसके बाद्स करने के बाद ये BODY BUTTER घरना है old and ईस पे लिखा है कि हमें इसे इस the vodensitivity use करना चाहि है Oherman मैं इन सब products के साथ यूज नहीं कर रही हूँ, मैं इसको अखेला ही यूज कर रही हूँ, बिल्कुल, ये दोनों products मैं अभी साथ में यूज नहीं कर रही हूँ, 4-5 days हो गए हैं, मुझे इसको यूज करते-करते, तो आप देख सकते हैं कि इसके जो results हैं, वो already काफी अच्छे हैं, अभी मैंने अप्लाई नहीं किया है कुछ भी, तब भी मेरे हाथ जो हैं, वो काफी shiny लग रहे हैं, मेरी जो skin है, वो super dry skin है, एक होती है dry skin और एक मैंने नह लोग इसको अपनी palm पे ले सकते हैं, मैंने थोड़ा सही लिया है, बहुत जादा नहीं लिया है, उसके बाद आप इसको अपने हाथ पे इस type से मसाज कर सकते हैं, काफी अच्छा ये oil है, काफी smooth मुझे लग रहा है, काफी light मुझे लग रहा है, क्योंकि जो कुछ oils होते है आप बोलेंगे कि वो सारे oils लगाने के बाद भी shine तो ऐसी आती है, तो shine तो इसमें भी आ रहे है, no doubt, बट ये जो है सबसे important बात जो इसके बारे में है, वो ये है कि body पे लगाने के बाद बहुत ही light feel दे रहा है मुझे, और ये absorb होना भी start हो गया है, और बहुत ही soft मुझे skin feel हो रही है, तो आपको इसी टाइस इसको 10-15 minutes मसाज करना है और इसको फिर आपको छोड़ देना है, या फिर जैसे की instructions में लिखा है आप इसको ऐसे भी use कर सकते हो, but मैं इसको ऐसे ही use करती हूँ, मैं इसको लगाती हूँ और इसको मैं छोड़ देती हूँ, ठीक है, तो आपकी चॉइस है कि आपको इसको कैसी यूज करना चाहते हो, but I think it's a thumbs up for me, because it is a very good oil, और इसको यूज करके मुझे अपनी बॉड़ी में काफी सारे चेंज लग रहे है, मुझे असा लग रहा है कि मैं स्किन पहले से स्मूध हो गई है, और इसको फॉर फाइव देज में ही कोई भी इस प्रोड़क्ट से लेटेड क्वेरी है, तो आपको कमेंट बॉक्स में लिकर मुझे पूछ सकते हैं, I will surely reply, so thank you, thank you so much.